Hey guys, welcome back to my YouTube channel of Hospitality Bus and guys, I hope you are alluding really well So guys, आज को मेरी वीडियो को टोपिक है, वो है करियर इन किचन दिपार्टमेंट So guys, मैं आपको एक बाद एंट्रोड़क्शन दे देता हूं, मैं आपको बता देता हूं कि वीडियो में आपको क्या क्या मिलने वाला है किस-किस चीज़ के ऊपर हम लोग वीडियो में बात करेंगे So guys, सबसे पहले मैं बताता हूं, हम लोग बात करेंगे What is Kitchen Department? मैं आपको explain करूंगा, डिटियल से कि किचन दिपार्टमेंट है क्या उसके working hours के होते हैं, उसमें हम लोग काम क्या करते हैं Section के होते हैं Kitchen Department के अंदर उसके बाद हम लोग बात करेंगे Kitchen Department में Scope क्या है यनि कि Hotels में Scope क्या है और Hotels के लावा, जो बाकी चैसों होते हैं, Retail होते हैं QSR होते हैं, Restaurant होते हैं उनमें Kitchen Department वालों का क्या Scope होता है, वो हम लोग देखने वाले है So Scope जो है, वो हमारे Second Point है, जिसके उपर हम Consider करने वाले हैं Third Point जो हम Consider करेंगी, वह होगा Hierarchy Incasion So यह जो Levels होते हैं, अलगलाग Management के Top Management, Middle Management and Lower Management यह जो पूरी Hierarchy है, यह मैं आपको बताने वाले हूँ कि Starting आपका कहां से कौन से Level से होगा Hierarchy में Designation आपकी क्यों होगी, After that, कुंछे Designation होगी, उसके बाद कुंछे Designation होगी So Designation के उपर हम लोग बात करने वाले हैं, है Hierarchy के उपर हम लोग बात करेंगे उसके बाद हम लोग बात करेंगे वाइस, इस Salary के उपर So Designation wise, I'll tell you about this salary as well So Salary के पर मैं आपको बताऊंगा Designation wise, So Guys Kitchen Department क्या होता है, यह हो जाएगा Scope हो जाएगा, हैर क्यों हो जाएगी, Salary हो जाएगा And सबसे Last में, Fifth Point में, मैं आपको Conclusion बताने वालो मैं आपको बताने वालो कि Kitchen Department जो है Is It Good or Not, मतलब ठीक है कि नगीए करना यह मैं आपको बताऊंगा, So, देरीना करतो है, वीडियो को स्टार्ट करते है सबसे पहला जो हमारा Point है, वो है What is Kitchen Department So, देखो यार, Kitchen Department क्या होता है Kitchen Department में, खाना बनाना होता है, यह तो सभी को बता है Kitchen, यापको नाम से बता चाल रहोगा, इसमें Food Prepared का जाता है Kitchen Department के अंदर different sections होते है, अलग-अलग Cuisine का Food Prepared कर आजाता है अब मैं आपको कुछ sections के नाम बताता हूँ, जो कि Kitchen Department के अंडर आते है इन sections के अंदर आप अपना degree, diploma करने के बाद इन sections में जा सकते है इन sections में आप लोग job कर सकते हैं, अपना degree, diploma करने के बाद इन section, इन section जो की most favorable section है, students का वो ऐसा section है, मतलब सबसे सादर बच्चे जादे है इन section में, personally, यह मेरा favorite section है इन section इसमें आपको Indian cuisine, Indian खाना करना पड़ेगा यह सारे Indian sections में आजाएंगे, सारे Indian foods होंगे, Punjabi, South Indian, North Indian, South Indian, West Indian, East Indian, सारा food, Indian food में आ जाएगा तो Indian जो होगा, वो cuisine अलग होगा, continental cuisine अलग होगा, ठीक है, तो अलग अलग तरीके के, कहीं कहीं होटेल्स में का वादा है, Italian cuisine अलग रखते देंगे, लोग फ्रेंच क्यूजीन अलग रखते हैं, तो डिपैंड करता है, होटेल्स के उपपर, नॉमली अगर मैं आपको एक मी अलग होते हैं, बेकरी को एक तरीके से सबसे, मैं बोलों को, comparatively peaceful वाला माना जाता है, department, kitchen में, बाकियों के अलग होता है, उसमें थोड़ा एक तरीके से stress level काम होता है, बाकियों के sections के साब से, and guys, फिर जो हमारा section आता है, वो आता है, banquet, so banquet के लिए अलग सेक्शन होता है, ज सब एक तरीके से सारे sections होते हैं, जदर detail में नहीं बताऊंगा, detail में बताने के आपके बास Google है, वहां पर जाके search कर सकते हैं, अलग-अलग hotels के, अलग-अलग sections होते हैं, so guys, sections में आपको बताती है, अब मैं आपको बतातो working hours, कि kitchen department में working hours का रहते हैं, kitchen department के working hours और F&B के working hours अब में चुटकी में की है, normally, so kitchen में फ़ड़ा competitively काम ज्यादा होता है, लेकिन यहां पर मैं एक बात बोलना चाहूंगा, यह इस वहले point के अंदर, कि जो kitchen department होता है, पूरी hotel में सबसे ज़्यादा जो रॉब होता है, वो kitchen वालो का ही होता है, कोई भी किसी chef से फालतों ही बोलता शेफ की पूरी hotel में चलती है, सबसे ज़्यादा रॉब जो होता है, वो kitchen वालो का ही होता है, यह बात अगर आपने IT के टाइम पर भी जाएंगे, आप लोग लोडिस करेंगे, आप बात कर लेता है, scope की, kitchen department का scope का रहता है, so guys, scope की अगर बात करें, scope में आपको दो तरीके से East Indian, West Indian, South Indian, सारा mix होता है, वो आपको बनानाना बड़ेगा, Indian foods होता है, personally, मेरा भी सबसे फेवरेट Indian food है, Indian के बाद आप बेकरी में जा सकते हैं, बेकरी में लोग स्पेसिफिकली बेकरी में अपने आपको बहुत ज़दा एक तरीके से evolve कर लेते हैं, और मतलब उसी में ही हो अपने करेर बनाते हैं, और बहर जागे बेकरी वालों के भी हो ज़दा value होती है, तंदूरी शायफ हो गया, बेकरी वालों के इन सब की value भार बहुत ज़दा होती है, और जो बैंकोट वाला section होता है, उसमें तो हर किसी भी काम करना पड़ता है, मतलब जो बंदर महां काम क करना पड़ेगा, किसी-किसी होटल से बैंकोट के लिए अलक्स होता है, नहीं से काम करवा लेते हैं, डिबेंड करता है कि होटल कितना बड़ा है, अब आते हैं मीन पॉइंट पे हमारे scope के नदर मीन पॉइंट है, scope के अंदर मीन पॉइंट था है, other than the hotels, के hotels के लावा आप आप लोग रेस्ट्रों में जाते हैं, बहुत सरी फेमस रेस्ट्रों चेन आपको लगता होगा है, आप सिफ होटल में जा सकते हैं, other than restaurant chain, आप लोग QSR में जा सकते हैं, अब QSR क्यों होता है, यानि कि क्विक सर्विस रेस्ट्रों, जैसे कि मैंग डी हो गया, डॉमिनोस होगा, बिगनिर वाला होगा, हल्दी राम होगा, तो वहाँ पर एक तरीका से 50% kitchen चाहिए होता है, 25% service और 25% front office mix-up होता है, बट kitchen वालों के लिए तरीका से मैं बोलूँगा, अच्छा ही है, वो लोग, सब कुछ इसमें mix-up ही होता है, आपको front office वालों का भी काम करने होगा, अभी QSR के उपर हम लोग detail में बात नहीं करेंगे, so guys kitchen department के बारे में आप लोगों को बता दिया है, scope जो है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, अब चलते हैं hierarchy के उपर, यानि कि designations कोन-कोन से होती है kitchen department में, so guys designation के बात करें, तो हम लोग start करेंगे commie 3 से, so guys commie से उपर आता है CTP, CDP तरिकिस होगया executive, CDP से उपर हमारे आते है, junior sous chef, या फिर sous chef, depend करता है, depend करता है कितने hotels में junior sous chef और sous chef से होती है, उन्हीं एक ही जगा पर रखता है, मतलब एक ही बनता दोनों के काम करता है, और इन जगा पर junior sous chef अलग होगा, और sous chef अलग होगा, junior sous chef अल इसने मेनेजर वह बाई होते हैं और वह उन से उपर आते हैं सबसे सबसे नमबर सब कर देश सेब एधार किया ना वाले मेनेजैण से वहाँ हो अब कंवोन होदे को कि कैनका यहां पर हमें इस बात बताना जाता हूं चुरु कि किछण यिभाली हुते हैं तो किछन टीपार्टमेंट के लोग होते हैं सब से जाधा क्यों सब्कैन भूते हुध सब्सेले सब ब्रकी के सकते हैं बट यहां पर मैं बात बनुगों कि प्रमोशन्स जो होते हैं वाग फ़ड़ा लेट हो सकते हैं अगर आपके अंदर स्कील है तो आपके प्रमोशन टाइम पर होंगे otherwise अगर आपके अंदर स्कील डेवलप नहीं हुए है आपके प्रमोशन्स एकदम से नहीं होते हैं आपको एक्जाम्स के लिए करने पढ़ते हैं एंट्रीव के लिए करने पढ़ते हैं वो स्कील्स आपके अंदर होनी चीलिये तो उसी के बेस पर आपके प्रमोशन्स होते हैं और इतनी अच्छी का से सालडी मिलती है ना यार क्रूज में सो गाइस किचन वालेच होते हैं वो क्रूज शिप में भी जा सकते हैं क्रूज के उपर मेरी कोई अलग से हो सकते हैं स्पेसिफिक वीडियो बनाईगी मैंनी चाहता है थोड़ी से इंफर्मिशन देख आपको कन्फूज करने के लिए डिटेल से एक वीडियो बनावगो क्रूज के उपर बट अभी के लिए बता देता हूं कि किचन वालों की क्रूज में बहुत जादा रीड होती है किचन का करके हैं अच्छा कासा करियर होता है कि इससी ये बता दिया है Scope मेरे आपको बता दिया है, higher की मेरे आपको बता दिया, अब चलते हैं, हमनोग salary की तरफ, की salary के होती है, kitchen department में? So guys, salary यतना सब्सक्राइब बाता है, यह होता है, की है salary की होगी, यह तो बताओ. So salary जो होता है, वो बहुत important factor होता है, जिसके बेसे हम किसी भी profession में, किसी भी आगे एक करियर में हम लोग एक स्टेपिंग करते हैं तो guys starting जो होती है वह 15,000 से ही ही होती है बाकी department के तरह but the salary की वो nominees की competitively जादा होती है बाद में जाके ठीक है गैवर की नलो की salary जाकेMelसाण के पчиेशथ ही कि ळीरी जादा होती है किए वह लोग बहुत अच्छा स्कूप है आउट अप अप जा सकते हैं अपको बता चुकों पर मोश्री में थर्णा थाइम लग सकता है रिवाइस एट रिडिवुड डिबार्टमेंट काफी अच्छे च्छे वह स्टार्ट होती है और बढ़ती चाती है अपको अगर मैं एक अप्रोक्सि जोगी आपने बंतर है स्टार्ट करा फर्स्ट यर में पांच सार्वाद आपकी स्ट्री को सकती है अप्रोक्सिमेटल अगर आप सही सरते हैं मतले अपके साल खोर्मोशन रहे हैं तो पांच साल बाद आपकी सार्टी हो सकती है सेवंटी थाउजन के असपास आफ्टर फाइफ यह एंद आफ्टर 10 यह सकती है सवा लाग के असपास किचन में यह मैं अधर देन प्रॉफिट बता रहा हूं अधर देन इंसेंटिफ बता रहा हूं आफ यह सकते कि आफ उपने 11 या 12 यह में आके 2 तिन लाग प्रॉपे कमाने लोगो 15 साल तक जाते जाते आप लोग कमाने लग जोग 5-6 लाग-7 लाग-8 लग हएं दचे यह सब कीचिल्स के ऊपर डिप Knights करता हैं अब की निजयージ जी प्रमोर्शनों सोते हैं उसके उपर डिपले करता है बद अच्छे खासे जोई हम लोग पैसे कमा लते हैं अगर आपठ लाइनक जाले तो आप अच्छे यह धैसे पैसे कमाने लोग लाइस्ट पॉईंट है हमारा conclusion, so conclusion में बताना है beef, so conclusion में अभी आ रह cięख को पर देता हूं Kitchen Department मेरी इसाफ से अच्छा है कि नहीं, so guys मेरी इसाफ से बहुत अच्छा Department है ALKम मेरत होता है कि सब्सक्राइब सबसेश्य給न भड़ाई कमकीयों मेरत होता है जो नहीं बना बाते होंगा नहीं होता तो खाना बनाना आपको आना चाहिए थभी आपको किछन में इंटर्वी में आपके सेलेक्शन होगा अधरवाइस इट से रिली गुट डिपार्टमेंट आप विदेश में जा सकते हैं अच्छी काशी सेलेरी बिलते हैं क्रूज शइब में बगधी रहता पैसे बिलते हैं अगल्यागी क्रूज को पर यपि मैं अलगी वीडियो में बना हुंगा क्रूज में अच्छी अच्छी में बिलते हैं और क्यू एजरिए में जा सकते हैं रेस्टरौ के जोती हैं ठातानग ग्लती हैं बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है अगर आपको विदेश जाना है तो आपके इंटर आप खाना सकते हैं तो तो फिर आप जरू जाओ किशन डिपार्टमेंट में क्योंकि विदेश जाने के बहुत ज़दा बौचुनेटीज मिलती है तंदूर शेफ हो गए बेकरी शेफ हो गए खास्तोर से इनके में बता रहो कि इनकी फार भूबस ज़दा नहीं दूज लिया तो अच्छी जॉब निकलती है अच्छी कासी साजरी मिलती है वैल सटनल लाइफ होती है इंडिया में जो है तो लगा गसीड़ा चाता है किशनव लंबी शिफ्टार होते हैं बहुत ज़्यादा काम करवाया जाता है बट इंडिया में यसा बहार ऐसा नहीं है और इंडिया में भी स्टार्टिंग के लेवल पर है जब आप एक अच्छी मैंजीर पोस्ट पर आजा जैना तो फिर आपको तरह काम नहीं करना पड़ता है का आप लोग आप्ट कर सकते हैं इसे अगर आप लोग चैने तो इसमें अपने इंस्टाग्राम पे भी एक खरीके से पोल डाला था और उसमें मैंने पूछा था कि आपको किचिन डिपार्टमेंट की वीडियो चाहिए या एडवांटी इस तर फोटले मनेज्मेंट की वीड कर दो क्योंकि अगर आपको ऐसा लगता है ना कि मेरी वीडियो अच्छी है और आपको इससे रिलेटीड जो है एक टॉपिक्स ऐसे मिल जाते हैं मताब जिससे आप बहुत जादा रिलेट कर सकते हैं और आपको रगता है कि इस तानल की सब्सक्राइब करना चाहिए आगे और आपको वीडियो देखने है तो जरू सब्सक्राइब करना है चानल को बाकी मिलते हैं नेक्स्ट रजडियो नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स वर वाचिन वाचिन हैव नाइस देर